अंडर्वर्ड वालों के रोंगते खड़े होते अंडर्वर्ड वाले जूते पे छुकते हैं कराची वाले दाउद को भी गिनते नहीं है हम डाकू के खांदान से आते हैं यह अंदाद इसका मद पपी ले लेता हैं नमस्कार आप सभी का स्वागत है और इस समय हमारे साथ मौझूद है बिग बॉस सीजन 18 के सबसे चर्शित कंटेस्टेंट गुरु रातन जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका सबसे पहले यह बताइए कि आपने इंट्रे करते ही धमाका किया है लोग बहुत पसंद कर रहे हैं इवन सलमान खान भी बहुत ज़ाद आपको पसंद कर रहे है सबसे पहले आपने खुद को देखा कैसा लगा आपको जो कल थे वही बिग बास में भी थे आज भी वही है और कल भी वही रहेंगे हम हम अपने आपको बदलना नहीं चाहते और सलमान ने रियालिटी देखा और हम कलाकारों की बड़ी इज़एत करते है और हम कलाकार कि दुनिया से यही बार बार कहते है परेशानियों में हम जैसे भाईयों को याद करो क्योंकि हम सच्चे दिल के और सिंपल सिंपल होते है कभी भी कलाकारों ने एक बात ध्यान में रखना चाहिए कि गुनेगारी जगत से उन्होंने आपना जो क्या कहते है डिस्टंस रखना चाहिए यह मानने वालों में से है कला तो शारुक की भी अच्छी है कला तो सल्मान की भी अच्छी है गोविंदा की भी अच्छी है और कंगना जी की भी लाजवाब है हम यह समझते है कि कला जगत की एक मरियादा हो जो मरियादा लोगों के दिल में लोगों का mind blowing पसंद करने के लिए हो कला की जगत पर गुनेगारी जगत का राज न हो फिर वो दावुद हो या कोई हो या कोई हो लेकिन कला पर सरिफ कलाकारों का राज हो यही हम डंके की चोट पे बोलते है सबसे पहले हमारा सवाल यह रहागा सर किन कानूनी कारवाई करने के लिए बाहर आये हैं क्या वजय थी आपको पहले से पता था कि यह सब चीजे इस डेट पर यह तारीक पड़ी है यह आपको नहीं पता था अचानक से यह तारीक पड़ी है प्रभू श्री राम चंद्र को मानने वाले माँ भली हनुमान जी को मानने वाला यह देश है और यहां का हर अदमी डाक्टर बाबा सब अमबेड करका लिखा समीधान बहुत पुर्जोर तरीके से मानता है तो कोट का फिल्मी भाशा में बोलना चलो बुलाया आया है कोट ने बुलाया है और जब कोट ने बुलाया ही था तो बड़े अच्छे है कलर स्वाले उन्होंने भी समझ लिया कि कानून के हाथ बड़े लंबे होते है तो उन्होंने कह दिया उनको जैसे ही समझ में आया कि मान यह उच्छनायले में मुख्यनाय मुर्ती जी के जो बेंच है फुल बेंच वहाँ पर हमें अपनी दलीले देनी थी भारत का सबसे मशूर केस होने जाने वाला है जो जैश्री पाटिल जी के नाम से है और रिजर्वेशन से समझ दित है देश के सामने बड़ी एक राजनायतिक अरक्षन की चुनोती है तो उस बड़े याने जटील विशय पर दलील के लिए हमें हाई कोट जाना था इसलिए हम वहां से जो है चले गए उचनायले की तरफ लेकिन वहां भी जाने में टाइम हो गया तो कोट से भी थोड़ी फटकार पड़ी वो तो कोट से पड़ती है तो सिक दिलाने के लिए वो अंडरवल जैसी नहीं होती है बट सवाल ये भी उठता है कि क्या अब वापस बिग बॉस के घर में आप वापस जाएंगे क्योंकि ऐसा कहा जाता कि बिग बॉस के घर से कर बहार निकल गए तो वापस नहीं हो सकते इन कुछ तर्म्स हुए हैं कुछ पहले भी हुए हैं एक लोगों ने कुछ हदा पाई की वापस पॉब्लिक डिमांड पर अंदर गये हैं बट आपका केस बिल्कुल अलग है तो क्या आपकी वापसी होगी बिग बॉस के घर के अंद की है 17 साल के उम्र में बिग बॉस के जो इजद नहीं हुई है 18 साल में गुनरतन की चली भी है बनी बी है और गुनरतन ने बनाई भी है बिग बॉस की इजद क्योंकि बीग बॉस अठरा 18 की उमर कानून कहता है मैचुरिटी अब बिग बॉस को भी मैचुरिटी आई है तो हमें अंदर फिर से जाने के लिए बिग बॉस में कोई रोक टोक रुकावट नहीं है और हम आडे आने वाले कराची वाले दाउत को भी गिनते नहीं है तो हम सदा वरते हैं हम डाकू के खांदान से आते हैं तो हम बच्पन से ही ऐसे हैं मैम आपने देखा इन्होंने घर के अंदर आपकी जिस तरह से आपके बारे में आपके प्यार के बारे में जिस तरह से उन्होंने बोला है वाइरल हो रहा है बहुत लोग यह करें कि ऐसा ही होना चाहिए बहुत सारी चीजे जो आपने देखा पहले वह वीडियो आपको नहीं आपको भी बीब्वास के अंदर जाना है इनके साथ अगर आप होती तो शायद डबल धमाका होता है आप आप जयाती तो जैसा भी हमने देखा इसे कई ज्यादा दमागा देखनों को मिलता है मैं इसका जवाब दूँ अंडर वर्ड वालों के रोंगते खड़े होते क्यूंकि जैश्री पाटिल अंडर वर्ड टेररिजम क्रोस बॉर्डर टेररिजम की पहली ऐसी डॉक्टरेट है और सर्गना छोटा राजन की बीबी नानी के संबंदित मान अधिकार की केस की वो पहर भी कर चुकी है तो अंडर वर्ड वालों की तो कुछ नहीं थी फिर वो उनके तो ट्यूब लाइट जलते थे और वो सोचते थे यह क्या हो गया पता नहीं किसका कहां से परदाफास हो जाएगा बहुत ही ट्रिमेंडस हो जाता था सब कुछ आपने घर के अंदर बहुत सार होते नहीं है डर के आगे जीत होती है ऐसी हमारी बिटिया जो भारत की जहन मेरी जहने बिटिया का नाम जो बाल शोर्य पुरुसकार है जो बचों के जो बचों में सबसे सरवंकश उंचा पुरुसकार होता है उसकी वो विजयता रही है तो वो कहती है कि डर के आगे जीत ह की है और हम ठाकों के खांदान से हमें डर नहीं लगता लोग हमें डरते है और अंडर्ष किया है यह भी आप उनसे बात कर हैं बहुत इज्ड़त के साथ आपने बात किया है और शिल्पा का जो गेम आपको लगता है कैसा लग रहा है घर के अंदर देखिए वह हमारी बड़ी बहन है हमारी याने हम हम हर कलाकार की इज़त करते हैं शिस्टर रिष्टा होने से वह बिग बॉस जीतना हरना इतना असान नहीं है हम यह समझते हैं कि वहां पर जो है सत्रा वन टू थ्री फोर अर्ट रहा है और जिस तरह से वह दिखाया जा रहे हैं घर के अंदर टॉप टू में भी उनको बता दिया गया है आपको नहीं लगता कि और कंटेशन के लिए जायस नहीं है मैं किसी के उपर टिपनी इसलिए नहीं करना चाहता हूँ बेटे छोटे होने से यह पबलिक है सब जानती है हम कला दुनिया में पहली बार गये हैं फिर भी पबलिक ने चाहत दी है इस वज़े से मैं यह इतना ही जानता हूँ कि सत्रा खिलाड़ी एक सरीके है और पबलिक का गुनरतन है एक रतन एक लाग गुनरतन तो फाइनली आपको घर के अंदर कौन लगता है लंबी रिस का घोड़ा है आपके अलावा हम अपने आपको बड़ा नहीं कहते लेकिन जनता ने हमें चुना है और बिग बॉस ने एलिमिनेट नहीं किया है तो सत्रा के सत्रा उबले चने फ्यूचर हीरो और जनता का नायक हीरो हम है गुनरतन मेरे जेहन में इसलिए आया क्योंकि आप इतने बड़े-बड़े केस लड़ने वाले जब घर में छोटे-छोटे बातों पर आलू पर लड़ाई होती है तो आप उस वहां कैसा फील कर रहे थे कि यह क्या ह हो रहे है तो चोटी चोटी बातों पर हम ज्यादा ध्यान नहीं देते हैं जनता के दिमाग दिल दिमाग की सोचते हैं और उन्हें जो चाये हो हम देते हैं क्योंकि हम जनता के हैं जनता हमारी है यह हमारा रिष्टा है सत्रहों से हमारा कोई लगा नहीं है सत्रह सत्रह है औ और हम हम हैं यह उम्मीद करते हैं जल्दी आप बिक बॉस के घर आए और फिर से यही दमाल देखाएं और आप भी हैं जल्दी मत बोलो हमें तुम विदान सबा में जल्दी देखो